ओके, तो चलो आज हम लोग फिर से एक फ्रेश टॉपिक शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है Refraction of light. पिछले क्लास में हम लोगों ने रिफ्लेक्शन को ख़त्म कर दिया था और बहुत सारा क्वेश्चंस भी करवाए थे। अब हम उस पर एक जो है कि एक कंप्लीट क्वेश्चंस का एक लेक्चर डालेंगे या फिर लाइव आएंगे, ठीक है। लेकिन अभी मैं उसके लिए फिर से जो है टाइम निकालूंगा। अभी मैं पढ़ना शुरू करता हूँ Refraction of light. ध्यान दें कि ये जो Refraction of light है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इंपॉर्टेंट है नीट के लिए और जेई के लिए, ठीक है। यानी कि मैक्सिमम जो क्वेश्चंस आएगा अगर रे ऑप्टिक्स से या ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स से जो अगर क्वेश्चन आता है तो Refraction का ज्यादा चांस है। हाँ, हो सकता है कि इस Refraction में रिफ्लेक्शन भी कंबाइन हो जाए, इन्वॉल्व हो जाए, दोनों को कंबाइन करके पूछ दे तो हो सकता है ना, लेकिन यह है कि Refraction से ज्यादा पोर्शन रहेगा, ठीक है। चलो तो हम लोग शुरू करते हैं Refraction. बहुत सारा चीज आप लोग इसका क्लास टेन में पढ़ चुके हो और बहुत कुछ जो नहीं पढ़े हो वो हम लोग यहाँ पे अभी देखेंगे वन बाय वन। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग Refraction of light. तो सबसे पहली बात आती है कि हम लोग डेफिनेशन से शुरू करते हैं, एकदम से बेसिक से शुरू करें एकदम, कि अगर कोई नहीं भी पढ़ा होगा क्लास टेन में तो वो पढ़ सकता है, ठीक है। तो सबसे बेसिक से शुरू करते हैं, एकदम शुरू से शुरुआत करते हैं। तो Refraction, तो Refraction क्या है, एक फेनोमेना है किसका, लाइट का। तो बोलता क्या है कि व्हेन है ना any light, ray of light या बीम ऑफ लाइट में बोल रहा हूं, है ना, passes through different optical medium, then क्या होता है कि एट इंटरफेस ऑफ मीडियम, ये वर्ड ध्यान रखिएगा, लाइट गेट बेंड्स, ठीक है, and this bending and this phenomena is called refraction. मतलब कि अगर कोई भी बीम ऑफ लाइट पास करता है डिफरेंट डिफरेंट मीडियम्स में, जैसे अगर मैं बोलूं कि मान लो कि ये एक इंटरफेस है, इंटरफेस का मतलब बाउंड्री है, किसका भाई, बाउंड्री कहने का मतलब कि इसके ऊपर अलग एक मीडियम, मान लो ये मीडियम वन है और ये क्या है, ये मीडियम टू है, ठीक है, मतलब कि ये अलग मीडियम है, ये अलग मीडियम है, और दो मीडियम जहां पे मिल रहा है उसी को हम लोग बोलते हैं इंटरफेस। समझिए बात को, दो मीडियम अलग अलग जहां पे मिल रहा है तो जो मिलने वाला सरफेस होगा that surface is known as interface. तो जब कोई लाइट, मान लो कि कोई लाइट आपका आया, ये मीडियम वन से आ रहा है, और जैसा ही ये इंटरफेस पे पहुंचेगा तो इस इंटरफेस पे एक नॉर्मल आप डालेंगे और इस नॉर्मल से लाइट बेंड हो जाएगा, ठीक है, यानी लाइट क्या हो गया, बेंड हो गया। एक्चुअली में थोड़ा सा और दिखाओ बेंडिंग, तो ये हमारा लाइट आ रहा था यहां से, ये है इंसिडेंट, इंसिडेंट रे, और ये हमारा रिफ्रैक्टेड रे। क्या है ये, रिफ्रैक्टेड रे, ठीक है, और ये हमारा होता है नॉर्मल। सब कुछ पता है। ये हमारा इंटरफेस है, इसके ऊपर अलग मीडियम है, इसके नीचे अलग मीडियम है। कोई एक रे आया, इंटरफेस पे जैसे ही पहुंचेगा तो वहां पे नॉर्मल डालेंगे और ये क्या हो जाएगा, बेंड हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो बेंड हो रहा है, तो ये बेंड होने का जो प्रोसेस है, लाइट का जो बेंडिंग का जो फेनोमेना है, that phenomena is known as refraction. अब तुम्हारे दिमाग में एक क्वेश्चन आता होगा कि सर ये बेंड क्यों होता है, इसके पीछे क्या लॉजिक है, ठीक है ना। तो भाई उसको भी हम लोग देखेंगे, लेकिन अगर यहीं पे बात, बात करूं तो इंसिडेंट रे और नॉर्मल के जो बीच एंगल होता है उसको आई बोलते हैं, और नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड रे के बीच जो एंगल होता है उसको आर बोलते हैं, और आई का नाम है इंसिडेंट एंगल, इंसिडेंट एंगल, ठीक है, और आर का नाम है रिफ्रैक्ट, Angleofrefraction। क्या, Angleofrefraction है ना, या इसी को बोलते हैं angle of incidence, Angleofincidence, ठीक है। समझ में आ रहा है बात, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पे मैं एक चीज और तुमको डिफाइन करना चाह रहा था कि भाई Refraction में भी तुम Angleofdeviation को फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है ना। तो अगर मैं तुमको बताऊं कि यहां पे भी अगर Angleofdeviation अगर निकालना हो तो हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, है ना। तो भाई एक नया टर्म हम लोग सीखेंगे जिसका नाम है Angleofdeviation, है ना। मतलब क्या, डेल्टा की वैल्यू किस केस के लिए, तो भाई Refraction के लिए, ठीक है। तो अगर मुझे Refraction के लिए बात करें तो अगर ये रे ऐसे चलता था, यानी कि कोई मीडियम जो है अलग-अलग नहीं होता, एक ही मीडियम होता, तो ये रे आपका ऐसे आता चला जाता, चला जाता कि नहीं चला जाता? तो अगर ये एंगल आई है तो ये टोटल एंगल कितना होता, आई होता, होता कि नहीं होता बताओ? ये टोटल एंगल कितना होता, आई होता। लेकिन ये क्या हुआ, इतना एंगल से घूम गया और इधर चला गया, तो ये जो एंगल है मेरा, ये जो एंगल है यही है डेल्टा। तो देखो टोटल एंगल किसके बराबर है, तो यानी ये आई है तो ये भी टोटल आई है, और ये नॉर्मल से ये कितना आर है तो ये हमें निकाल देंगे, तो इसलिए डेल्टा इज इक्वल क्या हो जाएगा, तो आई माइनस आर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आई माइनस आर हो जाएगा। क्या भाई, तो ये टोटल एंगल आई है और ये आर था, तो ये हमें निकालना था। क्यों? क्योंकि अगर ये एक ही मीडियम होता तो ये रे सीधे ऐसे जाता, लेकिन ये बेंड हो गया तो यानी ऐसे जाकर के यहाँ पे ऐसे बेंड हो गया, तो यानी इतना ही एंगल बेंड हुआ, तो इसको डेल्टा निकाल लिए हम लोग। ठीक है, आगे और निकालेंगे, अब देखेंगे कि बेंड किधर हो रहा है, ये भी हम लोग देखेंगे। लेकिन सबसे पहले जो क्वेश्चन तुम्हारे दिमाग में आता है वो ये आता है कि भाई ये बेंड क्यों हुआ। तो बेंड जो होता है उसका कारण होता है refractiveindex, यानी हर एक मीडियम का अलग अलग refractiveindex होता है। तो वो जो refractiveindex है किसी मीडियम का, उसको हमें जानना पड़ेगा। ठीक है, तो हम लोग एक नया टर्म सीखेंगे, refractiveindex. ठीक है, चलो हम लोग लिखते हैं। क्या है कि बहुत ही आसान है और ये इस आसान चीजों को आप इजी वे में मतलब कि जान सकते हो, कोई इसमें बहुत बड़ा दिक्कत नहीं है। चलिए तो लिखते हैं, क्या लिखेंगे भाई, refractiveindex. इसका सिंबल किसी किसी बुक में म्यू से दिया जाता है और कहीं कहीं एन भी लिखा रहता है। ठीक है, तो हम म्यू बोले या एन बोले, ये क्या होता है, तो refractiveindex किसके निकालते हैं, ऑफ मीडियम, यानी किसी मीडियम का ही निकालेंगे ना। तो refractiveindex किस निकालेंगे, किसी मीडियम का निकालेंगे। तो क्या होता है बाबू, ये होता है ratio of velocity of light in vacuum to the velocity of light in medium, यानी कि कौन सा मीडियम जिसका हमें refractiveindex निकालना है। ठीक है, तो म्यू या फिर एन है ना, कि जो वैल्यू होगी वो होगा speed of light in vacuum और upon speed of light in medium.
तो मान लो कि भाई म्यू या फिर एन बराबर speed of light in vacuum कितना होता है, सी से डिनोट करते हैं, और मीडियम में कितना होता है तो वी से डिनोट करते हैं, है ना। तो सी अपॉन वी जो है हमारा, और सी की वैल्यू सबको पता है three point zero into ten to the power eight metre per second होता है। तो इस तरीके से सी को अगर वी से डिवाइड करेंगे तो ये हमारा refractiveindex ऑफ मीडियम निकलेगा, और एन या फिर म्यू जो होगा वो हमेशा वन से बड़ा या बराबर होगा, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे आप लोग, वन से बड़ा होगा या बराबर होगा, ठीक है। अभी हम लोग को ध्यान रखना है कि फॉर एयर, फॉर एयर म्यू या एन की जो वैल्यू होती है वन होती है, फॉर वैक्यूम म्यू या फिर एन की वैल्यू ही वन ही होती है, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि फॉर ग्लास तो म्यू या फिर एन जो भी डिनोट करो है ना, इसकी वैल्यू जो होती है वो थ्री बाई टू होती है। और फॉर वाटर, यही तीन आपको सबसे ज्यादा आएगा, वाटर और ग्लास और एयर, ठीक है। फॉर वाटर म्यू फिर या एन जो भी बोलो है ना, क्या होता है ये फोर अपॉन थ्री होता है, ठीक है, फोर अपॉन थ्री होता है, ठीक है। और इसका चूंकि ऊपर भी स्पीड है नीचे भी स्पीड है तो कोई डायमेंशन नहीं होता, यूनिटलेस होता है। क्या होता है? यूनिटलेस, यानी कि नो डायमेंशन। किसका? refractiveindex का। क्यों? क्योंकि ये रेशियो है। क्या ये रेशियो है, ठीक है। तो भाई ये हमें तो है याद रखना है इसको किसी भी हालत में, क्या कि भाई एयर के लिए वन होता है या वैक्यूम के लिए वन होता है, ग्लास के लिए थ्री बाई टू होता है और वाटर के लिए फोर बाई थ्री होता है। हम इस थ्री बाई टू को वन पॉइंट फाइव भी लिख सकते हैं और वन पॉइंट थ्री थ्री भी लिख सकते हैं, ठीक है। आपकी जैसी मर्जी, जैसा जरूरत होगा वैसा आप यूज कर सकते हो, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं है, ये आपका आसान सा एक टॉपिक है, हम ना इसके एक, एक क्वेश्चंस देख लेते हैं यहाँ पे। चलो क्वेश्चंस भी देख लेते हैं भाई, कोई दिक्कत नहीं है। चलो क्वेश्चंस देखते हैं। क्वेश्चंस है कि मान लो जी कि if refractiveindex, R I लिख देता हूं, refractiveindex of glass is three by two, then find the speed of light in glass. यानी कि अगर ग्लास का रिफ्रैक्टिव तो म्यू किसका चाहिए, ग्लास का, तो म्यू ग्लास का कितना हो जाएगा, तो स्पीड यानी कि सी और बटा में वेलोसिटी किस में, ग्लास में, आइए किसमें, वैक्यूम में, यानी स्पीड किसमें होना चाहिए, वैक्यूम में, बट यही ना होता है refractiveindex. Refractiveindex of glass क्या होता है भाई, स्पीड इन वैक्यूम बटे स्पीड इन ग्लास। हम यही ग्लास में स्पीड निकालना है। म्यू ऑफ ग्लास दिया हुआ कितना, थ्री बाई टू, तो three by two is equal to speed जो वैक्यूम में कितना होता है three point zero into ten to the power eight, और हमें वेलोसिटी निकालना है ग्लास में, तो वेलोसिटी जो ग्लास का होगा इसको उधर भेजो, तो three into two into ten to the power eight और अपॉन में थ्री, या थ्री थ्री कैंसिल, कितना आएगा two into ten to the power eight metre per second. तो अगर एयर में या वैक्यूम में स्पीड अगर three point zero into ten to the power eight metre per second है, तो ग्लास में जो होगा वो कितना हो जाएगा, two into ten to the power eight metre, यानी कम हो जाएगा। तो आप इजीली किसी भी मीडियम में आप स्पीड क्या कर सकते हो, फाइंड आउट कर सकते हो। क्लियर है? चलो इसमें एक और चीज यहाँ पे सीखते हैं। क्या सीखेंगे भाई, जो देखते हैं, है ना, बहुत ही आसान है, धीरे धीरे सब कुछ आप लोग सीखना है, आप लोगों को कुछ भी ज्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। चलो और क्या देखते हैं कि स्टार लगा देता हूं, याद कर लेना ये क्या बाबू, कि इन Refraction फ्रीक्वेंसी जो होता है of light do not changes, यानी कि सेम रहता है। तो फ्रीक्वेंसी हम लोग म्यू लिख रहे हैं, तो म्यू जो होता है वो सेम होता है, यानी कि म्यू जो है वो चेंज नहीं होगा चाहे किसी भी मीडियम में चला जाए। क्यों नहीं होगा, ये मैं रीजन बता रहा हूं, because फ्रीक्वेंसी जो होता है डिपेंड्स करता है ऑन सोर्स ऑफ लाइट पे, मतलब कि लाइट कहां से प्रोड्यूस हो रहा है, यानी कि सोलर से आ रहा है कि किसी बल्ब से आ रहा है या किसी डिवाइस से आ रहा है, तो वो डिवाइस पे या बल्ब के इनपुट पे या सोलर के इनपुट पे डिपेंड करेगा फ्रीक्वेंसी। किस मीडियम में पास कर रहा है उस मीडियम से इसके फ्रीक्वेंसी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अगर ऐसा है तो हम लोग जानते हैं क्या, तो we know, क्या जानते हो तुम लोग भाई, तो वेलोसिटी जो होता है वो न्यू इंटू लेमडा होता है, यानी कि स्पीड जो होता था नाइन क्लास में पढ़े होंगे, फ्रीक्वेंसी इंटू लेमडा। तो देखिए ये क्या है, मैं ये तो मेरा कांस्टेंट है, तो वेलोसिटी जो है डायरेक्टली किसके हो गया, लेमडा के। यानी कि क्या बाबू कि अगर मेरा वेलोसिटी चेंज होगा तो लेमडा भी चेंज होगा कि नहीं होगा। तो अगर ऐसा होता है तो हम ये समझ लेंगे कि भाई हमें जो है बताया क्या गया है, जो देख लो ध्यान से, है ना। तो हम लोग refractiveindex को और क्या लिख सकते हैं वो भी देख लीजिए आप।
लिख लोगे क्या कि इसीलिए refractiveindex अगर फॉर्मूला लिखें तो क्या होता था, सी अपॉन we, यानी स्पीड कहाँ पे, वैक्यूम में, तो क्या हो जाएगा वैक्यूम में न्यू इंटू लेमडा कहाँ पे, वैक्यूम में, और अपॉन न्यू इंटू लेमडा कहाँ पे, मीडियम में, है ना। तो अगर न्यू से न्यू कैंसिल हो गया तो म्यू की वैल्यू कितनी आ गई, लेमडा इन वैक्यूम और अपॉन लेमडा इन मीडियम। ठीक है, क्लियर है। तो भाई वेलोसिटी अगर घटेगा तो लेमडा भी घटेगा, वेलोसिटी बढ़ेगा तो लेमडा भी बढ़ेगा, है ना। ऐसा कब, जब फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट हो गया है तब, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। ओके, चलिए तो हम लोग अब लिखते हैं आगे, इसके बाद बढ़ते हैं ना, तो आगे भाई शुरू करते हैं। क्या होता है, हम लोग पढ़ने वाले हैं Laws of Refraction. क्या पढ़ने वाले हैं, Laws of Refraction, ठीक है। और इसमें मेन क्या पढ़ने वाले हम लोग, मेन पढ़ने वाले स्नेल्स लॉ, ठीक है। तो क्या होता है स्नेल्स लॉ, पहले उसको देखते हैं, ठीक है। तो अगर मान लो ये कोई मीडियम का ये इंटरफेस है, अगर इसके ऊपर मीडियम वन है, और इसका refractiveindex अगर म्यू वन है, अगर ये मीडियम टू है, अगर इसका refractiveindex म्यू टू है, ठीक है। और अब मान लो कि कोई एक रे आ रहा है यहाँ पे, अगर ये हम नॉर्मल डाल दिए तो ये क्या हो जाएगा, अपने रास्ते से बेंड हो जाएगा। तो अगर ये इंसिडेंट रे है और अगर ये रिफ्रैक्टेड रे है और अगर ये बाबू आई है और ये अगर आर है, तो क्या होता है, अकॉर्डिंग टू स्नेल्स लॉ जो sine of ratio, ratio of sine, तो क्या हो जाएगा, sine I upon sine R is equal to क्या होता है, कांस्टेंट होता है। और ये किसके बराबर होता है, तो ये होता है यानी कि मीडियम टू का refractiveindex और बटे मीडियम वन का refractiveindex, याद रहेगा। <clears throat> यानी बोल सकते हो कि ratio of sine of angle of incidence and Angleofrefraction है ना, is constant and equal to, equal to the ratio of refractiveindex of medium two to that of medium one. भाई क्या है, <clears throat> रेशियो है किसका, साइन का। साइन किसका साइन लेंगे, एंगल का। कौन से एंगल का साइन लेंगे, तो इंसिडेंट एंगल का और रिफ्रैक्टेड एंगल का। तो यानी ratio of sine of angle of incidence and angle of refraction is constant. ये रेशियो क्या होगा, कांस्टेंट होगा। और किसके बराबर होगा, तो एंड इक्वल टू होगा किसके बाद, the ratio of refractiveindex of medium two divided by medium one, यानी कि medium two by medium one. तो इसको तुम कैसे लिख सकते हो उसको, और इसको हम अगर यहां से चाहें तो यहां से लिख सकते हैं। और क्या भाई, तो sine i by sine r, sine i upon sine r is equal to mu two बटे म्यू वन। अगर मैं इसको इधर लिख दूं तो क्या जाएगा, mu one into sine I बराबर mu two into sine R. मतलब क्या बाबू बताओ मेरे को, ये क्या है, प्रोडक्ट है, product of refractiveindex and sine of angle, ठीक है, साइन ऑफ एंगल क्या है, साइन ऑफ एंगल है ना, will be constant. मतलब क्या बाबू कि जो मीडियम है उसका क्या एंगल है उसका साइन ले लो। तो अगर मीडियम वन है तो इसका एंगल कितना है, आई है, तो mu one into sine i. अगर हमारा ये मीडियम टू है तो मीडियम टू में एंगल क्या है बाबू, तो आर है, तो mu two into sine r. ये सब वैल्यू क्या होगा, कांस्टेंट होगा। फोर है ना, वन कि में one two three four dot dot medium, तो क्या हो जाएगा इतना मीडियम, तो क्या जाएगा mu one sine I one बराबर mu two sine I two बराबर mu three sine I three dot dot ऐसे चलता चला जाएगा। समझ में आ रही बात को? यानी कि सभी का जो है प्रोडक्ट refractiveindex का और उसके साइन का, वो जो एंगल है उस साइन ऑफ एंगल का, ठीक, क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। तो ये रेशियो के टर्म में डिफाइन करो या फिर प्रोडक्ट के टर्म में डिफाइन करो, दोनों तरीके से आप डिफाइन कर सकते हो। किसको, स्नेल्स लॉ को। किसको डिफाइन कर सकते हो, स्नेल्स लॉ को। क्लियर है? और अब हम लोग चलते हैं आगे, रेयरर और डेंसर मीडियम। तो मान लो कि एक मीडियम वन है, एक मीडियम टू है, दो मीडियम है ये, ठीक है, और ये दो मीडियम है, ये है मीडियम वन और ये भी है मीडियम वन, ये है मीडियम टू, ये भी है मीडियम टू, ठीक है। ये क्या है बताओ मेरे को, इंटरफेस है, इंटरफेस है, ये भी क्या है, इंटरफेस है, ठीक है। अब मैं बोलूं क्या कि इफ म्यू वन बड़ा हो किससे, म्यू टू से, सुनना ध्यान से, यानी अगर इसका refractiveindex म्यू वन है और इसका refractiveindex अगर म्यू टू है और म्यू वन बड़ा हो गया किससे, म्यू टू से, तो म्यू यानी कि मीडियम वन जो हो गया वो डेंसर हो गया और मीडियम टू जो हो गया वो रेयर हो गया, रेयरर हो गया। समझ में आया बात कि अगर तो रेयर और डेंसर ये क्या है, कंपैरिजन का वर्ड है, यानी कि हम सिंगली किसी को रेयर या सिंगली किसी को डेंसर नहीं बोल सकते जब तक कि कंपैरिजन के लिए एक और मीडियम नहीं हो। तो जब भी दो मीडियम हो तभी हम कंपेयर कर सकते हैं। तो दो में से जिसका एक refractiveindex कम होगा उसको रेयर बोलेंगे और जिसका ज्यादा होगा उसको डेंसर बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दो मीडियम है, एक मीडियम वन है, एक मीडियम टू है। तो हम यहाँ लिख दिए हैं कि मीडियम वन बड़ा है, यानी कि म्यू वन की वैल्यू refractiveindex वन का बड़ा है किससे, refractiveindex ऑफ टू से। तो मीडियम वन क्या हो गया, डेंसर, और मीडियम टू क्या हो गया, रेयर, यानी ये कौन सा मीडियम हो गया, डेंसर हो गया, और ये कौन सा हो गया, रेयर हो गया। क्लियर है। और अब अगर ऐसा होता है तो इसीलिए लिखेंगे साइन आई बटे sine R is equal to mu two बटे म्यू वन। क्लियर है। अब देखो यहां पे ध्यान से तुम लोग बताओ मेरे को तुम कि भाई म्यू वन जो है बड़ा है किससे, म्यू टू से, यानी कि यहां पे चूंकि म्यू टू बटे mu one less than one है, क्यों है, क्योंकि म्यू वन बड़ा है किससे, म्यू टू से, तो इसकी जो वैल्यू आएगी वो वन से छोटा आएगा, तो इसीलिए sine I upon sine R का वैल्यू भी वन से छोटा होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, साइन आई जो होगा छोटा होगा और साइन आर जो होगा बड़ा होगा, तो आई की वैल्यू छोटी होगी किससे, आर से, यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस छोटा होगा, एंगल ऑफ Refraction बड़ा होगा। तो अगर मैं यहां से कोई लाइट ऐसे पास करवाऊं ये, और अगर यहां पे मैं नॉर्मल डालूं, और अगर मेरा ये अगर आई है तो आर बड़ा होना चाहिए, तो ऑब्वियसली ये जो लाइट सीधे से जाएगी तो ये आई है तो ये भी आई होगा, तो इससे बड़ा होना चाहिए, तो लाइट क्या हो जाएगा यहां से, ये बेंड कर जाएगा इधर की तरफ, इधर तरफ चला जाएगा, ठीक है। और ये तुम्हारा आर होगा, ये हमारा आर होगा, ठीक है। तो यहां पे क्या हो जाएगा लाइट, यानी कि लाइट बेंड, या मैं लिखता हूं यहां पे, है ना, क्या लिख दूंगा यहां पे, बेंड कर जाएगा, क्या चीज से, ऐसे, ठीक है। तो यहां पे लिख देंगे कि इफ लाइट ट्रेवल फ्रॉम कौन सा, denser to rare, denser to rarer medium, Then a light bends away from normal. क्या होगा? नॉर्मल से दूर भाग जाएगा। क्यों भाग जाएगा? क्योंकि म्यू वन बड़ा है म्यू टू से। ये इसका मतलब कि डिनोमिनेटर छोटा है, बड़ा है नोमिनेटर से, तो इसकी वैल्यू वन से छोटा आएगा, तो इसकी वैल्यू भी वन से छोटा आएगी, तो आई की वैल्यू छोटा होगा किससे? आर से। और अगर मैं तुमको बोलूं कि यहां पे Angleofdeviation निकालो, तो क्या करोगे? देख, ये हमारा ओरिजिनल पाथ है, ये हमारा कौन सा पाथ है? ओरिजिनल पाथ है। और ये हमारा कौन सा पाथ है? तो रिफ्रैक्टेड पाथ है। तो मतलब क्या हुआ, ये लाइट ऐसे जाना चाहिए था अगर एक ही मीडियम होता तो, लेकिन यहां से इसे ये घूम गया, तो यही एंगल मेरा डेल्टा है, Angleofdeviation है। तो यहाँ पे Angleofdeviation निकाल सकते हो। Angleofdeviation क्या लिखेंगे बाबू? डेल्टा इज इक्वल टू, तो टोटल एंगल आर है और ये आई है, तो ये भी कितना हो जाएगा, ये, ये वाला यहां से यहां तक कितना है, आई है ना, तो यहाँ क्या हो जाएगा, आर माइनस आई हो जाएगा। आर टोटल है और ये आई ते भी आई, और ये हमें निकालना है, तो टोटल हमारा आर है और ये आई है, तो टोटल आर में से ये आई घटा देंगे तो ये निकल जाएगा, तो निकल जाएगा आर माइनस आई। किसके लिए? जब हमारा रे डेंसर से रेयर में जाए। क्लियर है? अब यहां पे आते हैं, इस केस के लिए आते हैं, दूसरा वाला केस। ठीक है, क्या भाई, अगर मैं इसको बोलूं कि इसका म्यू वन है, ये क्या है, म्यू टू है, और यहां पे मैं लिखता हूं कि if mu one is less than mu two, यानी कि म्यू वन छोटा हो म्यू टू बड़ा हो, तो क्या हो जाएगा, ये मीडियम वन क्या हो जाएगा बताओ मेरे को, ये छोटा ये बड़ा हो गया तो ये हो गया रेयर, आइए क्या हो जाएगा, डेंसर। कौन सा भाई, तो मीडियम वन रेयर हो जाएगा, मीडियम टू क्या हो जाएगा, डेंसर हो जाएगा। तो अब अब यहां पे देखो तो, तो क्या लिखेगा, इसीलिए यहां पे म्यू, म्यू वन या फिर साइन आई और upon sine R is equal to mu two upon mu one. और देखो म्यू टू बड़ा है म्यू वन छोटा है, तो म्यू टू और बटा म्यू वन क्या होगा, बड़ा होगा किससे, वन से, तो इसीलिए साइन आई और upon sine R greater than one होगा। तो और क्या हो जाएगा यहाँ पे, साइन आई बड़ा होगा किससे, साइन are से, तो आई बड़ा होगा किससे, आर से। क्लियर है, आई बड़ा होगा किससे, आर से होगा बड़ा। तो अगर ऐसा होता है आई बड़ा होता है आर से, तो मतलब क्या कि अगर ये मेरा रे आ रहा है और अगर यहाँ पे हम नॉर्मल डालें और अगर ये मेरा आई है तो क्या होगा, ये ऐसे जाना चाहिए था ओरिजिनल पाथ में, यही ओरिजिनल पाथ है, लेकिन क्या होगा, बेंड हो जाएगा। तो बेंड होगा, किधर बेंड होगा बताओ मेरे को, तो छोटा हो जाएगा तो इधर चला आएगा, है ना, तो ये हमारा आर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यही मेरा क्या, ये ओरिजिनल पाथ है ये, तो यही हमारा डेल्टा हो जाएगा, हो जाएगा। तो यहाँ पे Angleofdeviation जो होगा, Angleofdeviation डेल्टा कितना हो जाएगा, तो भाई टोटल कितना है, आई है और ये आर है, तो ये टोटल जो है मेरा ये यहाँ से यहाँ तक आई है, तो आई माइनस आर हो जाएगा डेल्टा की जगह पर, ठीक है। और यहाँ पे हम एक वर्ड लिख देंगे, क्या लिख देंगे बताओ, ये लिख देंगे कि इसको मिटाता हूं यहाँ पे और लिखता हूं कि if light travels from rarer to denser medium then it bends towards normal. क्यों? क्योंकि नॉर्मल देखो ऐसे जाना चाहिए था, लेकिन नॉर्मल की तरफ घूम गया, तो नॉर्मल की तरफ घूम तो आर छोटा हो गया, तो आप साफ साफ दिख रहा है आर क्या है, छोटा है। समझ में आया बात? तो ये था टोटल आपका रेयर मीडियम का कॉन्सेप्ट, डेंसर मीडियम का कॉन्सेप्ट, और उसके बाद फिर क्या था, Angleofrefraction आप कैसे लिखे, लिख, लिख लो, स्नेल्स लॉ कैसे लिखोगे दोनों केस में। क्लियर है? अब इसको हम लोग और आगे चलते हैं और क्या लिख सकते हैं, देखो ध्यान से, देखो इधर जी, क्या कि हम लोग जानते हैं वी नो साइन आई और अपॉन साइन आर कितना होता है, होता है म्यू टू और अपॉन म्यू वन, होता है कि नहीं होता है? और हम लोग जानते हैं कि म्यू क्या होता है, स्पीड ऑफ वैक्यूम बटे वेलोसिटी, है ना। तो इसीलिए म्यू टू बराबर क्या हो जाएगा, वैक्यूम में तो स्पीड तो सेम रहेगा, वेलोसिटी किसमें, मीडियम टू में, और म्यू वन क्या हो जाएगा, स्पीड बटे वेलोसिटी किसमें, मीडियम वन में, लिख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये यहाँ से अगर लिखे तो क्या हो जाएगा, इसीलिए साइन आई और upon sine R is equal to mu two की वैल्यू लिखो तो क्या जाएगा, सी अपॉन we to और divided by C upon V one, यानी कि क्या हो जाएगा, we one ऊपर we to नीचे, तो V one upon V two, क्यों, क्योंकि ये दोनों क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो इसीलिए क्या लिख सकते हैं, साइन आई और अपॉन साइन आर बराबर we to बटे we one. Clear है? यानी कि वेलोसिटी के टर्म्स, सॉरी we one, बटे we to है ना, V two V one by V two भी लिख सकता है। ऑल्सो, ऑल्सो अगर मैं बात करूं तो वी वन की जगह पर फ्रीक्वेंसी तो कांस्टेंट रहेगा लेमडा वन, और वी टू की जगह पर फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहेगा तो लेमडा टू, तो इसीलिए साइन आई और अपॉन साइन आर को लेमडा के टर्म में भी लिख सकते हो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, न्यू इंटू लेमडा वन और अपॉन में न्यू इंटू लेमडा टू काट दो, तो साइन आई और अपॉन साइन आर को हम lambda one upon lambda two भी लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि Refraction में जो फ्रीक्वेंसी होती है वो क्या होती है, कांस्टेंट होती है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है? चलो बहुत अच्छी बात है। अब हम लोग जो है Refraction की बात अगर करेंगे हम, हम लोग यहाँ पे डाल देते हैं हेडिंग में Refraction फ्रॉम डिफरेंट मीडियम्स। तो मान लो कि ये हमारा इंटरफेस है, ये वन है मीडियम, टू है, थ्री है, फोर है। इसका refractiveindex म्यू वन, इसका ले लेते हैं म्यू टू, इस वाले मीडियम का ले लेते हैं म्यू थ्री, इस वाले का ले लेते हैं म्यू फोर, है ना। तो क्या होगा, अभी मुझे कुछ भी पता नहीं है, तो भाई क्या करेंगे हम, अगर मैं यहां से रे ऐसे आया तो यहाँ पे नॉर्मल डालेंगे, अभी मान लो ऐसे बेंड हो गया, फिर नॉर्मल डालेंगे तो मान लो ऐसे बेंड हो गया होगा, फिर नॉर्मल डालेंगे तो कुछ ऐसे चला गया होगा, ठीक है। तो ये हमारा I one था, ये था आपका आर वन, तो ये भी क्या हो जाएगा, आर वन हो जाएगा। ये था are to, तो ये भी क्या हो जाएगा, are to. और ये हमको बोलते हैं एग्जिट एंगल बोलते हैं। लास्ट में जो मीडियम होता है ना, इसको ई को हम लोग क्या बोलते हैं, एग्जिट एंगल बोला जाता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो मीडियम वन एंड टू, ये इंटरफेस नंबर वन, ये इंटरफेस नंबर टू और ये इंटरफेस नंबर थ्री, है ना। तो तीनों के लिए तुम क्या कर सकते हो, फॉर्मूला लिख सकते हो, है ना। देखते हैं हम लोग कैसे कैसे लिख सकते हैं भाई डिफरेंट डिफरेंट मीडियम्स के लिए।
तो अगर मैं तुमको बोलूं कि फोर इंटरफेस वन, एक नंबर इंटरफेस के लिए क्या लिखेगा, म्यू वन तो साइन ऑफ I one बटे में साइन ऑफ आर वन बराबर क्या लिखेंगे, म्यू टू बटे म्यू वन लिखेंगे। क्लियर है? फोर इंटरफेस टू, दूसरे इंटरफेस के लिए, तो ये हमारा इंसिडेंट एंगल है, ये हमारा रिफ्रैक्टेड एंगल है, तो क्या हो जाएगा, साइन ऑफ आर वन बटे में sine of R two is equal to, यानी कि ये आर वन ये are to, तो इसका refractiveindex बटे इसका refractiveindex, यानी म्यू थ्री बटे म्यू टू हो जाएगा, तो म्यू थ्री और बटे में क्या हो जाएगा, म्यू टू। उसी तरह से अगर मुझे लिखना हो फोर इंटरफेस थ्री नंबर के लिए, इसके लिए, तो ये हमारा इंसिडेंट एंगल, ये हमारा रिफ्रैक्टेड एंगल, तो are to है, ये ई है, तो क्या हो जाएगा, साइन ऑफ are to और upon sine of E is equal to, यानी इसका क्या है म्यू फोर, इसका है म्यू थ्री, तो म्यू फोर बटे म्यू थ्री हो जाएगा। ठीक है, आराम से लिख सकते हो। अगर मैं तुमको बोलूं, समझना ध्यान से, अगर ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, और इसको अगर मैं बोलूं ई है, अगर इसमें से कोई भी दो रे पैरेलल है, मान लो कि A B, if A B parallel हो गया किसके, सी डी के, तो अगर दो रे पैरेलल है मतलब कि दोनों का वेलोसिटी सेम है, तो अगर ऐसा है तो पक्का इसका और इसका refractiveindex सेम होगा, यानी कि म्यू वन बराबर किसके होगा, म्यू थ्री के। अगर मैं बोलूं कि सर ए बी जो है रे, ए बी और ये डी ई पैरेलल हो गया, तो अगर ये वाला रे और ये रे अगर पैरेलल हो गया, सुनना ध्यान से, अगर ये वाला रे और ये वाला रे पैरेलल हो गया तो ये वाला refractiveindex और ये वाला refractiveindex क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, म्यू वन बराबर किसके हो जाएगा, म्यू फोर के। तो फिर नॉर्मल से जो एंगल है ये वाला एंगल और यहाँ जो नॉर्मल से जो एंगल है ये वाला, दोनों इक्वल भी इक्वल होगा। तो ये अगर I one है तो बराबर किसको हो जाएगा, ई के। और अगर इसकी बात करूं तो ए बी पैरेलल है सी डी के, यानी कि ए बी पैरेलल है सी डी के, तो सी डी जो है नॉर्मल से कितना एंगल बना रहा है, ये are to बना रहा है, और यहाँ पे I one बना रहा है, तो यहाँ पे क्या लिखेगा तू, तो भाई इसका एंगल I one है तो I one है, और इसका एंगल कितना है सी डी का, are to है, तो are to, दोनों बराबर होगा। तो अगर कोई भी दो रे इसमें से किसी मीडियम का पैरेलल हो जाएगा तो उस मीडियम का refractiveindex भी इक्वल होगा और उस मीडियम का एंगल भी क्या होगा, नॉर्मल से इक्वल होगा। क्लियर है? क्यों? क्योंकि दोनों मीडियम एक ही है तभी तो रे पैरेलल है। अगर दो मीडियम अलग अलग होता तो रे कभी पैरेलल नहीं होता। क्लियर है? अब हम लोग एक दो तीन क्वेश्चंस देखते हैं, उसके बाद हम लोग फिर आगे बढ़ेंगे। चलिए चलिए देखते हैं। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस ले लिए हैं और हम लोग इसको सोल्व करते हैं। तो क्या है बाबू कि a light ray incident on glass sphere, एक स्फीयर है ग्लास का, ठीक है, I shown in the figure, तो दिया हुआ है, तो बोल रहा है find R, R dash, E and the total deviation after two reflection, यानी कि एक यहाँ पर Refraction होगा, फिर एक यहाँ पर Refraction होगा, तो दो Refraction के बाद टोटल डेविएशन कितना हुआ ये निकालना है, ठीक है। तो चलो इसको हम लोग एक वन बाय वन करके सॉल्व करते हैं। तो देखो सबसे पहले क्या करते हैं कि तुम ये बताओ मेरे को कि ये तो हमारा वन है इसका refractiveindex, और इसका स्फीयर का refractiveindex कितना है, रूट थ्री है, और ये एंगल कितना है सिक्सटी। तो ये आर आराम से हम एंगल ऑफ रिफ्रैक्टेड निकाल सकते हैं। कैसे? तो इसको मान लो ए और इसको मान लो बी, तो apply Snell's law at A, तो ए पे लगा दो भाई, वो तो क्या लिखेगा, म्यू वन साइन आई बराबर म्यू टू साइन आर। तो भाई म्यू वन के जगह पर लिखेंगे वन और साइन आई की जगह पर सिक्सटी लिखेंगे, तो sine sixty is equal to mu two, यानी यहाँ का वैल्यू कितना है रूट थ्री आई इंटू साइन आर जो हमें निकालना है। साइन सिक्सटी क्या होता है रूट थ्री बाई टू, तो यहाँ क्या लिखेंगे root three by two is equal to root three sine R. तो रूट थ्री रूट थ्री कैंसिल, तो साइन आर के जगह पे वन बाई टू आ गया, तो इसलिए आर की वैल्यू कितनी आ गई थर्टी डिग्री। तो आर ये, ये कितना निकल गया, आर की वैल्यू कितनी आ गई थर्टी डिग्री। और देख ये भी यहाँ रेडियस है, ये भी यहाँ रेडियस है, तो सिमेट्री है दोनों। तो अगर ये आर है तो ये आर डैश है, तो फ्रॉम सिमेट्री बोल सकता है, फ्रॉम सिमेट्री तो आर किसके बराबर है आर डैश के, तो ये भी कितना आ गया बाबू थर्टी डिग्री, तो ये भी कितना हो गया थर्टी डिग्री हो गया। तो अगर ये थर्टी होगा तो ये भी हम लोग निकाल सकते हैं, यहाँ भी लगा देंगे क्या स्नेल्स लॉ, तो लगा दो स्नेल्स लॉ कहाँ पे बी पे, तो यहाँ इसको बाद में भी करेंगे, इसी पहले कर लेते हैं। तो स्नेल्स लॉ एट बी, तो बी पे लगा देंगे, तो बी के लिए म्यू वन हो जाएगा, तो क्या जाएगा म्यू वन साइन आई बराबर mu two sine R. B के लगा रहे हो तो ये हमारा आई है, ये हमारा आर है, तो आई के लिए म्यू वन कितना है रूट थ्री इंटू आर की डैश की वैल्यू थर्टी डिग्री, तो sine thirty is equal to mu two, यानी इसका रिफ्रैक्ट वन इंटू साइन आर, है ना, तो sine thirty one by two होता है, तो रूट थ्री अब by two is equal to sine R, तो आर की वैल्यू कितनी आ गई, यहाँ पे ई है ना, तो ई लिख देंगे, तो ई, तो साइन ई, तो ई की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्सटी डिग्री आ गई। समझ में आ रही बात? इसके लिए आर के जगह पर क्या है, ई है ना, तो साइन, तो ई की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्सटी, तो ये कितना हो गया सिक्सटी डिग्री, ये कितना हो गया थर्टी डिग्री, ये भी थर्टी डिग्री हो गया। अब हमें आर निकल गया, आर एस निकल गया और ई निकल गया। अब निकालना है टोटल डेविएशन। तो यहाँ पे डेविएशन कई जगह होगा, तो जितना जगह Refraction होगा उतना जगह डेविएशन होगा। तो अगर यहाँ पे डेविएशन निकालना हो तो देखो तो ओरिजिनल पाथ कौन सा था, यही था ओरिजिनल पाथ, तो यही हमारा डेल्टा वन है। यहाँ पे ओरिजिनल पाथ कौन सा है, ये है, लेकिन गया इधर की तरफ, तो ये हमारा डेल्टा टू हो गया, है ना। तो हम लिखेंगे पहले डेविएशन एट ए, तो लिखेंगे डेविएशन एट ए, मतलब डेल्टा वन के जगह पर, तो ये टोटल साठ, तो ये भी टोटल साठ, तो आई माइनस आर हो जाएगा, मतलब साठ माइनस तीस, तो कितना जाएगा थर्टी डिग्री। अब लिखेंगे डेविएशन एट बी इस जगह पे, तो यही हमारा डेविएशन है, और टोटल एंगल कितना है, ई है, तो ई में से घटाएंगे किसको, इस आर डैश को, तो ई माइनस आर डैश को घटाएंगे किसके जगह पर, डेल्टा टू के जगह पे, यानी कि पूरे में से सिक्सटी में से घटाएंगे किसको, ये आर डैश को, यानी इसको घटाएंगे, तो भाई सिक्सटी में से घटाएंगे किसको, थर्टी को, तो कितना डिग्री आएगा, थर्टी डिग्री। तो डेल्टा टू भी थर्टी, डेल्टा वन भी थर्टी, और दोनों क्लॉकवाइज है, देखो ये भी क्लॉकवाइज है, ये भी क्लॉकवाइज है, है ना। तो क्या जाएगा यहाँ पे नेट डेविएशन, यहां लिखता हूं मैं, तो क्या जाएगा नेट डेविएशन, तो क्लॉकवाइज है तो डेल्टा नेट कितना हो जाएगा बाबू, तो डेल्टा वन प्लस डेल्टा टू, तो यानी कितना थर्टी प्लस थर्टी, तो कितना डिग्री, सिक्सटी डिग्री हो जाएगा डेल्टा नेट की वैल्यू, किस डायरेक्शन में, तो क्लॉकवाइज में। ये ध्यान रखें कि जब भी डेविएशन निकालना हो तो चेक कर लो कि क्लॉकवाइज निकालना है कि एंटी क्लॉकवाइज निकालना है। क्लियर है? चलो हम लोग देखते हैं किसका, सेकेंड नंबर क्वेश्चंस। ओके, तो इसको मिटाना पड़ेगा मुझे, तो इसको मिटा देते हैं, है ना, ये भी मिटा देते हैं हम लोग।
तो देखो तो बाबू, find the angle theta A, यानी ए एंगल निकालना है when it gets refracted from water to air, यानी वाटर से एयर जा रहा है तो ये हमारा वन हो जाएगा, ये हमारा टू हो जाएगा, तो यानी ये इंसिडेंट रे हो जाएगा और ये रिफ्रैक्टेड रे हो जाएगा। और ये वाला एंगल दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, साइन इनवर्स थ्री बाय फाइव, ठीक है। तो इसको मान लो आई, है ना, तो क्या लिखेंगे भाई, अब ध्यान से देखो यहाँ ध्यान से, तो क्या लिखेंगे, फ्रॉम स्नेल्स लॉ, तो म्यू वन साइन आई बराबर म्यू टू साइन आर। तो म्यू वन किसको मानेंगे, इसी को मानेंगे, तो इसका refractiveindex कितना है, फोर बाई थ्री है, तो four by three into sine, और आई की जगह पर कितना है, साइन इनवर्स थ्री बाई फाइव है, तो साइन इनवर्स थ्री बाई फाइव लिखेंगे। क्यों, साइन आई है तो साइन और आई के जगह पर एंगल दिया हुआ है इनवर्स में, साइन इनवर्स थ्री बाई फाइव लिख देंगे, is equal to mu two, यानी यहाँ का refractiveindex कितना है, वन है, तो one I into sine R के जगह पर कितना है, थीटा ए है, तो थीटा ए। क्लियर है। अब देखो ध्यान से, ये four by three into sine और साइन कैंसिल थ्री बाई फाइव आ जाएगा, थ्री बाई फाइव आ जाएगा, is equal to sine theta A. तो ये क्या हो जाएगा, थ्री से थ्री कैंसिल, तो फोर बाई फाइव आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे ध्यान से देखो, तो sine theta A is equal to three four by five, तो theta A is equal to sine inverse four by five. ऐसे वेक्टर में बताया था मैं कि साइन इनवर्स फोर बाई फाइव का वैल्यू फिफ्टी थ्री डिग्री होता है, लेकिन चलो नहीं है तो डायरेक्ट आप इनवर्स में लिख सकते हो कितना, sine inverse four by five. Clear है, बहुत ही आसान है ये, कोई भी इसमें दिमाग लगाना नहीं है। स्नेल्स लॉ लगाइए और आंसर पाइए, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं, एक और क्वेश्चन है, इस पे आते हैं, ठीक है। चलो भाई, तो इस पे अब आते हैं, क्या है जरा बताइए मेरे को आप। क्वेश्चंस है कि find the speed of light in medium, किसी मीडियम में मुझे स्पीड ऑफ लाइट निकालनी है। क्या वो मीडियम का नाम क्या है, A. If the speed of light in medium B, यानी कि मीडियम बी में जो स्पीड का लाइट है, तो भाई दो मीडियम बना दो। तो मान लो कि ये मीडियम ए है, मीडियम ए, और ये मीडियम बी। तो मीडियम ए में स्पीड निकालना है, यानी कि वी ए हमें निकालना है, और वी बी दिया हुआ कितना, सी बाई थ्री है।
आगे क्या है कि and light refracted from medium A to B, यानी कि वन से ए से और बी में जा रहा है, ठीक है, और मेक्स एंगल 45 एंड 60। तो देखो पक्का बोल रहा है, यानी कि इसमें 45 बना रहा है और इसमें कितना बना रहा है 60, तो दूर जाएगा तो इधर जाएगा, यानी ये 60 बना रहा है, है ना। तो क्या लिख देंगे हम लोग, बताओ मेरे को, अभी अभी बताए थे ना स्नेल्स लॉ वेलोसिटी के टर्म में पढ़ाए कि नहीं पढ़ाए हैं। तो sine from Snell's law, sine I बटे साइन आर बराबर क्या हो जाएगा, जिसका एंगल उसी का वेलोसिटी, तो वी ए और बटा में वी बी। अब कुछ नहीं करना था, डायरेक्ट बता दिए हैं, लेमडा में बताए हैं, वेलोसिटी में बताए हैं और refractiveindex में बताए हैं, तो जो निकालेगा डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकता है। तो साइन आई तो साइन 45 और अपॉन साइन आर तो साइन 60 is equal to V A निकालना है, V B C by three है तो सी और अपॉन थ्री हो गया। अब क्या करेगा, वी ए के जगह पर इधर मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे V A is equal to क्या हो जाएगा, ये चला जाएगा उधर, तो C by three into sine forty five upon sine sixty. तो हम लोग कहीं लिख दें कि नहीं, कि बना लेगो आप लोग, है ना, देख लो उसको बना लेना अगर तुमको बनाना का मन हो तो, नहीं तो हम बना ही देते हैं। क्या हो जाएगा जल्दी बताओ तो मेरे को आप। तो यानी कि V A is equal to C by three तो रहेगा ही, और sine forty five one by root two into root three by two तो ऊपर चला जाएगा और रूट थ्री आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा टू सी बटे रूट सिक्स, तो थ्री रूट सिक्स हो जाएगा वी ए। सही है, देख लेना ना, two C by three root six है ना, two C by three root six आना चाहिए, ठीक है, क्यों वन बाई रूट टू और ये रूट थ्री बाई टू, तो टू ऊपर चला गया रूट थ्री, सही है ना, तो इतना हो जाएगा क्या वेलोसिटी ऑफ ए, इतना आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो यही हो जाएगा। अब क्या करेंगे हम लोग, ध्यान से देखेगा है ना, कि भाई हम इसको जो है और आगे इसमें क्या पढ़ने वाले हैं, नॉर्मल शिफ्ट या फिर एपरेंट डेप्थ। तो नेक्स्ट जो क्लास होने वाला है वो पूरा कैलकुलेशन बेस्ड और बहुत इंपॉर्टेंट होगा किसके लिए, जेई के लिए, ठीक है, क्योंकि कल जो है पूरा Refraction का आधार रखा जाएगा जो क्वेश्चंस आता है। तो आज बेसिक था, इंट्रोडक्शन ऑफ Refraction था, ठीक है। कल जो है नेक्स्ट क्लास जो आएगा वो अच्छा होगा। Thank you very much.